सो हेलो दोस्तों, welcome back to RSR finance. जी हाँ दोस्तों, आप लोगों का फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे आर एस आर फाइनेंस पे। दोस्तों हमारे चैनल पे आप लोग नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए, बेल आइकन नोटिफिकेशन को दबा दीजिए दोस्तों हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आप हमें ज्वाइन भी कर सकते हो। एप्लीकेशन की अगर मैं बात करूँ तो भाई यहाँ पर जो है एप्लीकेशन का नाम है ई सी एस क्रेडिट। अब जो है मैंने इसको पूरा फाइनली जो है वो कंप्लीट कर लिया है, जिससे कि डॉक्यूमेंट अपलोड करना, बेसिक इन्फॉर्मेशन, वर्क इन्फॉर्मेशन, ये चीज़ें हैं जो मैंने पहले ही यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ भाई, इन्होंने जो मुझे बताया है कि भाई सात दिन का loan है और रिसीव होंगे अकाउंट में जो होंगे भाई बाईस सौ छिहत्तर रुपये होंगे अकाउंट में क्रेडिट। वेरिफिकेशन फ़ीस लगा भाई पंद्रह सौ बीस रुपये, जैसे कि आप लोग देख सकते हो पंद्रह सौ बीस रुपये वेरिफिकेशन फ़ीस। उसका जीएसटी जो लगी है भाई दो सौ इकतीस रुपये और इंटरेस्ट की बात करें तो अभी जीरो है यहाँ पर। और ओवर ड्यू चार्ज जो लगेगा अगर आप पेमेंट नहीं करते हो तो eight point five eight percent का ओवर ड्यू चार्ज लगेगा। और रीपेमेंट करना है तीन हज़ार सात सौ संतानवे रुपये। अगर मुझे ये loan चाहिए तो मैं यहाँ loan नाउ पे क्लिक करूँगा तो ये जो मेरी एप्लीकेशन है वो सबमिट हो जाएगी। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ भाई यहाँ पर तीन हज़ार सात सौ मतलब मान लीजिए तीन हज़ार आठ सौ रुपये का loan है, अड़तीस सौ रुपये का loan है और बाईस सौ छिहत्तर रुपये आपके अकाउंट में क्रेडिट किए जाएंगे। तो इस हिसाब अगर इस हिसाब से देखा जाए तो भैया ये हमारे नुकसान होने वाला है पूरे के पूरे अट्ठारह सौ रुपये का, वो भी सात दिन के अंदर। ठीक है, हम क्या करेंगे, फ़िलहाल जो है मैं आपको अप्लाई करके दिखा देता हूँ। ये नहीं कह सकता कि मेरा एप्लीकेशन जो है वो अप्रूव होगा या नहीं होगा, लेकिन आप लोगों को ये भी बताता हूँ भाई उसका अगर ए पी के फाइल मुझे मिल जाता है, सॉरी मतलब उसका लिंक मिल जाता है इस एप्लीकेशन का, तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही इसका लिंक दे दूँगा। अगर आपका इसका लिंक नहीं मिलेगा तो इसका ए पी के फाइल जो है मैं आपको टेलीग्राम पर ज़रूर शेयर कर दूँगा। तो यहाँ अप्लाई नाउ पर हम क्लिक करेंगे, this application have been to submit to list do not exit return. तो ये कह रहा है कि एप्लीकेशन आपकी सबमिट हो रही है, आपको जो है एप्लीकेशन को एग्जिट नहीं करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे और देखते हैं क्या आगे का ऑप्शन दिखाता है। ठीक है, you are will checking for your application जो नोटिफाई इमीडिएटली बाय your important. तो ये कह रहे हैं कि भाई आप जो है थोड़ा वेट कीजिए, हम जो है वो चेकिंग कर रहे हैं आपके एप्लीकेशन को और हम आपको नोटिफाई मतलब कर देंगे, या फिर वो हमें मैसेज भेज देंगे या हमारे app में ही नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे आप हमारे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है दोस्तों।